प्रोसेस गुर्द्वाराश्री बंगला साहिब में जहां कोई 50-60,000 लोग डेली लंगा शकते हैं और यहां लंगर का जितना भी खाना बनता है लगबख सारा खाना फुली ओटमेटिक मशीनों के दवारा बनता है तो चलिए गाइस वीडियो का पूरा एंड तक देखना और चलने के निकलेंगे तो आप देख सकते हैं पानी से आलू धुले जा रहे हैं छिल रहे हैं साथ के साथ और कोरोना के टाइम में बिल्कुल अंटश्ट काम हो रहा है और वह भी 50 किलो आलू छिलना और धुलना यह काम पांच मिनट के अंदर हो रहा है इस मशीन से पहले इस पर देख इस मशीन में काटे जाएंगे और यहां पे भी बहुत जल्दी काम हो रहा है कितने भी आलू डाली यह मतलब बिजिन से कटके नीचे आ जाते हैं तो इसमें कितनी देर लग जाती ही 50 किलो आलू होने में तो यह काम भी कितना आसान हो चुका है आप देखे हार्ड हमारे कट चुके और अब यह जा रहे हैं यहां की अल्टरा मोडन किचन है गुर्द्वारा बगला साहित की और यह आप देकि इदर यह चावल धुले जा रहे हैं अब यह जो धुले हुए चावल है इन्हें डाला जा रहा है पानी रिपाइंड और मसाले हैं उसके अंदर तो यह इसके अंदर सो किलो चावल है और सो किलो चावल यहां पर दस मिनट के अंदर उबल जाए गाए इस मशीन के अंदर पहले इस साम को होने में एक गंटा सवा गंटा लग जाता था गाम कितना आपानी जल्दी हो गया कि यहां पर 50-60,000 लोग देली लंगा करने आते ह हैं तो कहिए तो इन मशीनों का आने से ना कि और मैंट पॉंस की जरूत कम हो गई है बल्कि साइन भी हमारा कॉपी कम लगने लगा है इसमें डाल बनेगी और पहले पानी डाला जा रहा है जाल के लिए और यह दाल डाली जा रही है और यह पचास किलो डाल एक बारी में ब पचास किलो आटा जाएगा और आप फुस सोचिए और नोहातों से आटा गूंदे बैठ जाएगा पचास किलो तो कितनी देर लगेगी इसमें बीज मिनट के अंदर ही पूरा काम तहियार हो जाएगा यह काम करने के लिए का संकत यहां पर कर रही हो ती दो से ठाई घंटे का टाइम नगा करता था अब 20 मिनट के अंदर यह काम हो जाता है दस बारा मिनट के अंदर यह पचास किलो आटा गूंदा जा चुका है और इससे रोटियां बनेगी तो यह जो आटा है इसको छोड़े जोटे पीसीज में काटने के बाद यह डाले जाएगा मशीन के अंद अधर ऑन मशीन से जाटे के अपने आप पेड़े बनके निकलते रहेंगे और जोड़े ऐंद इसके और हलका बने ओवर फटे न को यह तो यहां तो परफेक रोटी की शेप बनके निकलेगी और ये रोटी यह इस्की बास जाएगी यहाँ करें देख लोटी देखेंगे इसके अपने अपने निकलती रहेंगी यह मतलब किद्ने नोटी निकल जाती है इसमें तो यह खंट एक गंट में चारबार रोटिश तो यह देगे आप एक गंट में चार हजार रोटिया निगल रख़ती है तो किसना मतलब टाइम सेव हो जाता है और यह इंपे घी लगता रहेगा अधर और घी लगने के बाद यह रोटिया आ रही है इधर जहां से डारेक संगर के पास चले जाएंगी लंगर में और इधर यह बन रहा है आलू सोय भी इसमें ग्रेवी डाल जाएंगी है पहले मिल् से लगब 50 किलो आलू है 20 किलो करीब इतने स्वया भीन है और पानी की 30 किलो जाएगा तो बनने के बाद यह 100 किलो ज्यादा सब्सक्राइब हो जाएगी यह 300 किलो डाल एक ही बारी में बनी है यहां पर फुली आटोमेटिक तरीके से तो यह जो चेंजिस हैं यह आए बुद सिदा जाएगी लंगर में संगत के लिए जो चावले अब तयार हो गए और बाहर निकाले जा रहे हैं और संगत के लिए पहुचाए जाएंगे लंगर में और इधर देके दाल के निकलते ही जो यह बड़े वाला जो बरतने दाल बंती जिसमें यह साथ किया जा रहा है एक तो वाइज यह देखिए संगत आनी शुरू हो गई और यहां पर सब लंगर शखेंगे एक दिन में पचास से साथ हजार लोग यहां पर लंगर शखते हैं जो हमने आपको मेकिंग दिखाई लंगर की वह आप कोई भी आ सकता है और जितना चाहे उतना मन उतना पेदबार के लंगर से करता है यहां पर कोई देखाव नहीं कोई रॉक डॉप नहीं किसी के लिए जिए आए हैज पाहे बुरू नहीं कि पता है पता था वह यह बहुत आए हैं कर सकते हैं आप और आपके सेवा भी विश सकते हैं अब तो डाइज यापने देखा लंगर में कोई भी आ सकता है गरीब अमीर चोड़ा बड़ा मंत्री विकारी सब एक जगा बैठी खा सकते हैं अपना पेट बर खा सकते हैं बस एक आप लोगों से मेरी तर्फवास से तो आप समझे किसी और के हिस्से का खाना आप डस्पिंग में डाल रहे हैं तो बस यहीं मेरी आपको गुजारी शेबागी में अम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगल आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों सा शेयर कीजिए और एक किरपा है कि ये महां किरपा है उदे नाले लंगर आज नी चल रहे हैं और सदियों तक चलदा रहेगा कोई कमीनी गुरू दे कारिच वाई गुरू जी दखालसा वाई गुरू जी देखालसा है